Samaldas Arts College Bhavnagar, Dr. J. B. Gohil ji. आइए गोहिल साहब।
ये बावनवा स्थापना दिन पर पधारे हुए सभी मेहमानों, प्रोफेसर्स, वाइस चांसलर्स, आदरणीय पूज्य बिंदेश्वर पाठक साहब, पोल साहब, विजय सर, नील रतन सर, पूजा जी, उषा जी और मेरे साथ पधारे हुए वाघेला साहब, बारोड साहब, गिरीश भाई वाघेला, सभी गुजराती, और अलवर से पधारे हुए आ, हमारे आ, जीती जागती किताब जो पीले रंग की सब है, जो बोल रही है। सर, जैसे आपका एक बड़ा हिस्ट्री है, वैसे ही हमारी कॉलेज का भी एक बहुत बड़ा हिस्ट्री है। हमारी कॉलेज Gujarat में पहले नंबर की कॉलेज है और ये कॉलेज दीवान के नाम से बनाई हुई है, शामलदास कॉलेज। वहाँ जहाँ गांधी जी पढ़े थे। गांधी जी को दो विकल्प था, एक तो बॉम्बे जाना है या Bhavnagar में आना है। तो बॉम्बे थोड़ा उसको महंगा पड़ता था, इसलिए उसने Bhavnagar पसंद किया। और जब वो Bhavnagar आया तब उसको कोई पहचान वाला नहीं था। पूरी रात वो ट्रेन में बैठ के जैतपुर से आए और पूरी रात ऐसे ही एक कोटड़ी में उसने निकाली थी। गांधी जी और स्वच्छता और स्वच्छता और पाठक साहब एक साथ जुड़े हुए हैं। मैं थोड़ा लास्ट में बोल रहा हूँ, इसलिए पूरा जो भी बोलना था वो सबने बोल दिया है। तो खाने के बाद मैंने सोचा कि अभी मैं क्या बोलूँ, तो मैंने थोड़ी कंपैरिजन किया। इससे पहले मैं मेरे कॉलेज का हिस्ट्री थोड़ा बता दूँ। हम सबसे पहले है सर, पाठक साहब, सभी काम में गुजराती पहले हैं। देश को आज़ाद करना था तब भी दो गुजराती हमने यहाँ भेजे थे, एक था सरदार वल्लभ भाई पटेल और एक गांधी जी। और अभी Gujarat भारत को जब ज़रूरत पड़ी तब भी हमने दो गुजराती भेजे हैं, नरेंद्र मोदी जी और अमित शाह जी। और जब स्वच्छता का समाजशास्त्र शुरू करना था तब भी पहल हमने की है सर। Gujarat में शामलदास में हमारा वाघेला साहब ने उसका सिलेबस बनाया था। बड़ी गर्व की बात है कि पूरे भारत में सबसे पहला समाजशास्त्र, स्वच्छता का समाजशास्त्र का सिलेबस जो किसी ने बनाया है वो हमारे वाघेला साहब ने बनाया है। और वहाँ से फिर पूरे भारत में 21-22 यूनिवर्सिटी में अभी स्वच्छता का समाजशास्त्र चल रहा है। दूसरा पहल हमने जो किया है कि स्वच्छता के बारे में पीएचडी भी सबसे पहले जो किसने किया है पूरे भारत में, तो वो डॉक्टर शिल्पा कनाडा मैडम, वो भी मेरी कॉलेज की विजिटिंग फैकल्टी है।
और जिसने एमफिल किया है वो भी पूरे भारत में पहला है, वो डॉक्टर गिरीश वाघेला साहब, वो भी हमारे विजिटिंग फैकल्टी है। तो हम सबसे आगे हैं। कुछ दिन तो गुजारो Gujarat में, खुशबू Gujarat की। तो जब वो गुजराती बोल रहे थे तब मैं सोच रहा था कि अभी मैं क्या बोलूँगा। तो सर 2013 से आपके साथ हमारे वाघेला साहब का और हमारा यूनिवर्सिटी का संबंध शुरू हुआ, मुलाकात हुई। तब से जो हमारी यूनिवर्सिटी में जो चेंजेस आए हैं इसके बारे में थोड़ी हाइलाइट्स मैं आपको देना चाहता हूँ। मैं पूरे 13 से 2020-22 तक की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ इस साल की बात कर रहा हूँ कि इस साल में हमने सोचा कि भी ये बात करने से कुछ नहीं होगा, जैसे एक्शन कर, में आना चाहिए। वैसे हमारे पास मेन पावर नहीं था, इतनी बड़ी कॉलेजेस है, साफ सफाई करने के लिए कोई प्यून नहीं था सर। तो हमने सोचा कि भी हमारा, हमारे पास स्टूडेंट पावर तो है ही, तीन साढ़े तीन हज़ार स्टूडेंट हमारे पास है। तो हमने हर सैटरडे कॉलेज सफाई के लिए रखा और हमारे स्टूडेंट ही हमारी कॉलेज का सफाई करता है, हमारे ग्राउंड का सफाई करता है, हमारे टॉयलेट जो भी है, बाथरूम है, उनकी सब सफाई हमारे स्टूडेंट करते हैं। फिर हमने क्या किया कि स्वच्छता के बारे में ज़्यादा बात करने के लिए, ये तो सिर्फ हुई हमारी बात। आज नील रतन सर ने बहुत बढ़िया प्राइमरी स्कूल में बताया कि एक दिए से दूसरे दिए को जलाना है और अंधकार को दूर करना है और प्रकाश फैलाना है। तो हमने क्या किया कि हम हर साल 20 लड़के को लेके, स्टूडेंट्स को लेके यहाँ शुभम में आते हैं और 20 लड़के को पूरे शुभम की विजिट करवाते हैं, उसके बारे में डिटेल में बताते हैं। वो 20 स्टूडेंट उनके 20 सब्जेक्ट में उसके क्लास में जाके 3000 स्टूडेंट को बताते हैं कि हम गए थे बिंदेश्वर पाठक जी के साहब के पास और हमने दिल्ली में इतना ये सुलभ देखा और वहाँ इतना बढ़िया काम हो रहा है कि एक उषा जी पहले कैसे थी, अभी कैसे बन गई, उनका भी उदाहरण मेरे पास है। बाबा साहब आम्बेडकर के साहब के पास जब पढ़ने के लिए पैसा नहीं था, तब हमारे Gujarat में महाराजा सिंहाजी राव ने उसको स्कॉलरशिप दी थी और उसको पढ़ाया था। जैसे पाठक साहब आप भी सभी को पढ़ाते हैं। कल मैंने दो बेटियों को देखा, मैंने सोचा कि भाई ये जो अरुणोदय है वो तो ठीक है, कौन बनेगा करोड़पति में आया था, लेकिन ये जो बेटियां दो है वो कौन है, मुझे जानने की जिज्ञासा थी। फिर मैंने उसको पूछा, तब मुझे पता चला कि उत्तराखंड की दो लड़कियां हैं, उसको पढ़ा रहा है। कल शांति देवी आई थी, उसने बताया कि अभी आप जिन दस परसेंट जीने का चांस है और उसने पूरा खर्चा। हमारे गुजराती में एक शेर है नाजिर देखैया का, गुजराती में बोलता हूँ, હું જ્યાં ફેલાવું હાથ તા તારી ખુદાઈ દૂર નથી, હું માગું અને તું આપ એ મને મંજૂર નથી। मैं जब बोलूँ और आप मुझे दो, उसका कोई मतलब नहीं है, लेकिन मैं मांगू नहीं फिर भी तू दे दे, वो मुझे मंजूर है। तो ऐसे बहुत सारे बड़े बड़े काम पाठक साहब ने किए हैं।
तो फिर हमने सोचा कि भी ये तो हमारी कॉलेज की बात हुई, अभी हमारे गांव को, क्योंकि हमारे आसपास कम से कम 200-300 गांव से स्टूडेंट पढ़ने के लिए मेरी कॉलेज में आते हैं। अभी मेरा जो विचार है, पाठक साहब का जो विचार है, उसका जो थॉट्स है, वो स्वच्छता के बारे में जो सोच रहे हैं वो गांव में कैसे ले जाना है। तो हमारे जो कॉलेज में एक एन एन एस एस की एक्टिविटीज़ आती है, सबको मालूम है sir, national saving scheme service, राष्ट्रीय सेवा योजना, उनका कैंप मैंने एक गांव में किया, अलंग के पास। अलंग हमारे Gujarat में बहुत सारे मजदूर हैं, वो जो बिहार, यूपी, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश से आते हैं और वहाँ थोड़ी गंदगी और अन पढ़ते नहीं है और व्यसनी है, उसको ये जो जहाज़ तोड़ने वाला है उसको थोड़ा बहुत ये जो स्वच्छता के बारे में नॉलेज देना था, तो हमने वहाँ कैंप किया। सर कैंप ऐसा किया, सौ हंड्रेड स्वयंसेवकों को हम ले गए और आठ दिन तक उसने मोबाइल का इस्तेमाल नहीं किया और आसपास के जितने भी गांव थे वहाँ जाके स्वच्छता के बारे में उसने बताया। इसकी फ़ोटोग्राफ्स मेरे पास है, आ, मैं आपको थोड़ा बताना चाहता हूँ कि कैसे हम आ, वहाँ काम करते हैं। हम गांधी जयंती के दिन ये जो गर्ल्स है वो झाड़ू लेके सब साफ कर रही है, कॉलेज साफ कर रही है, वृक्षारोपण हो रहा है। और ये जो वैक्सीनेशन का जब था तब भी हमने ये जो स्वयंसेवक का, का इस्तेमाल किया था, वो वैक्सीनेशन का कार्य चल रहा है। और आगे बताइए सर। ये हमारा हॉल है, ये पूरे बिल्डिंग साफ सफाई की, उनका ये फोटोज़ है। ये गांधी जयंती के दिन हमने गांधी जी को जो स्टेचू है उनके पास साफ सफाई की, उनकी फ़ोटो है। ये क्लासरूम साफ कर रहे हैं सब, फैन वगैरह। तो ये जो काम कर रही है वो सब हमारे स्टूडेंट है। हम स्टूडेंट के यूज़ करके उनके पास से काम थोड़ा समय निकाल के हम साफ सफाई करवाते हैं। अभी लास्ट में मैं वैष्णव जन तो तेने कहिए, जे पीड़ पराई जाने रे, पर दुखे उपकार करे, पण मन अभिमान न आणे रे। ये जो गांधी जी को बहुत प्रिय था भजन, सकल लोकમાં સૌને વંદે, નિંદા ન કરે કેની રે, વાચ કાચ મન નિશ્ચલ રાખે, जन धन धन जननी तेनी रे। आ गांधी जी को ये भजन बहुत प्यारा था, नरसिंह मेहता का भजन है। वो गांधी जी और हमारे पाठक जी में क्या साम्य है वो इतना बता के फिर मैं मेरी बात खत्म करूंगा। गांधी जी भी ऊंच नीच के भेदभाव को दूर करना चाहते थे, हमारे पाठक साहब ने भी ऊंच नीच का जो भेदभाव है वो दूर किया है अलवर से। जो पहले अफ्रीका में ब्लैक मैन वाइट मैन उसका भेदभाव था, वो भी हमारे गांधी जी ने दूर किया है। गांधी जी ने एक प्रतिज्ञा ली थी कि देश को आज़ाद किए बिना मैं शांति से बैठूंगा नहीं। वैसे ही हमारे पाठक जी ने नेम ली है कि मेला उठाने का काम बंद नहीं करूंगा तब तक मैं शांति से बैठूंगा नहीं।
गांधी जी ने सोचा था कि मैं, मुझे अगर उसको रोजगारी देना है तो मैं क्या करूं। हमारा जो रेंटिया है, आपको मालूम है, जो खादी बनाते हैं, तो वैसे ही पाठक साहब ने रोजी रोटी के लिए लघु उद्योग, जो ब्यूटी पार्लर या तो पापड़ बनाना है, खाखरा बनाना है, ये बना नमकीन बनाना है या कोई छोटा मोटा काम करना है, तो रोजगार देने का काम भी जैसे गांधी जी ने काम किया था वैसा ही काम पाठक साहब ने भी किया है। गांधी जी भी खादी पहनते थे और हमारे पाठक साहब भी खादी पहनते हैं। जब भी मैंने पाठक साहब को देखा है तो खादी में ही उसने मैंने देखा है। गांधी जी जब स्वच्छता की पूरी ज़रूरत पड़ी, तब जब पाठक साहब ने काम शुरू किया तो आज तक बावन साल हुआ, तो ये काम लगातार उसने किया है। वैसा ही काम हमारे मोदी साहब ने किया कि स्वस्थ, स्वच्छ भारत स्वस्थ भारत, स्वच्छતાનું સમાજશાસ્ત્ર पाठक साहब ने शुरू કર્યું। तो आज दूसरी बात यह है कि हम Gujarat में हमारी कॉलेज में एक बार हमने सर को विनती की थी कि भाई हमारे सुलभ क्लब की शुरुआत मेरी कॉलेज में करना है, और पाठक साहब ने प्रॉमिस दिया था कि हंड्रेड परसेंट मैं आऊँगा और वहाँ हम शामलदास में सुलभ क्लब की स्थापना करेंगे। और दूसरी बात, हमारे पूरे Gujarat में जितनी भी कॉलेजेस हैं वहाँ के हमने एक वर्कशॉप किया, हमारी यूनिवर्सिटी पूर्ता लिमिटेड था, पंद्रह कॉलेज में से पंद्रह प्रोफेसर आए सोशियोलॉजी के और पाँच पाँच स्टूडेंट्स आए, सेवेंटी फाइव स्टूडेंट और पंद्रह प्रोफेसर्स का एक वर्कशॉप किया था कि कैसे how to teach स्वच्छता का समाजशास्त्र। वैसे हम Gujarat के पूरी कॉलेज में से एक एक प्रोफेसर और पांच पांच स्टूडेंट को बुला के मेरी कॉलेज में एक वर्कशॉप करना चाहता हूँ। अगर आपकी इजाज़त हो, आपकी आशीर्वाद हमारी पर हो और एक आप एक बार आप Gujarat में हमारी कॉलेज में आइए, ऐसी रिक्वेस्ट करके मैं मेरी बात ख़त्म करता हूँ। अस्तु, जय हिंद, जय भारत।